आप सभी प्रिय श्रोताओं को नमस्कार। मैं हूं MuDita और MuDita SPIRITUALITY में आपका ढेर सारा स्वागत करती हूं। आशा करती हूं कि आप अपने जीवन में सर्वश्रेष्ठ हासिल करें, हर दिन खुश होते जाएं, हर दिन बहुत सारी अपॉर्चुनिटी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते रहें और हर दिन एक बेहतर इंसान बनते जाएं। आपका दिन सुखद हो, आपका जीवन मंगलमय हो। चलिए देख लेते हैं आज यूनिवर्स, आज डिवाइन एंजल्स, आज स्पिरिट गाइड्स आपको क्या एग्जैक्ट मैसेज देने वाले हैं। ये हम exact one word message receive करने वाले हैं जो आपकी प्रेजेंट सिचुएशन के बारे में है। इसके बारे में आपको जानना ज़रूरी है, इसको अप्लाई करना ज़रूरी है और ये आपकी करंट सिचुएशन से रिलेटेड हो सकता है। तो let's see आज के लिए यूनिवर्स का आपके लिए क्या मैसेज है। पहला मैसेज है हार्ट चक्रा या अनाहत चक्र ग्रीन कलर। जो पहला मैसेज है इस वक्त आपके लिए ग्रीन कलर वियर करना अच्छा हो सकता है। इसका मतलब है कि इस वक्त आपके हृदय चक्र में, अनाहत चक्र में ऊर्जा का फ्लो हो रहा है, प्रवाह हो रहा है, या आपको इस वक्त अपने हार्ट चक्रा की एनर्जी को बैलेंस करने को कहा जा रहा है। इसके लिए आप ग्रीन कलर पहन सकते हैं, ग्रीन कलर का क्रिस्टल अपने पास रख सकते हैं, या थोड़ा टाइम आप नेचर के साथ स्पेंड कर सकते हैं। ये आपको बहुत हेल्प करेगा। और बहुत लोगों के लिए ये भी कंफर्मेशन है कि आपने सक्सेसफुली इस चक्रा को बैलेंस कर लिया है। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस। अगला मैसेज क्या है यूनिवर्स इस वक्त हमारी डिवाइन सोल फैमिली से क्या कहना चाहते हैं? You are worrying too much. Okay, यहाँ पे कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा चिंता कर रहे हैं, ज़रूरत से ज़्यादा सोच रहे हैं। उनको यूनिवर्स ये कहना चाहते हैं, आपके डिवाइन एंजल्स जो आपसे बहुत प्यार करते हैं वो ये कहना चाहते हैं कि आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, इतना वरी करने की आपको ज़रूरत नहीं है। देख लीजिए, you are worrying too much, इतना ज़्यादा नहीं सोचना है। ओके, सो लाइट माइंडेड होने का मैसेज दिया जा रहा है। अगर आप बहुत ज़्यादा चिंता कर रहे हैं, बीते हुए 48 घंटों में इस तरह की एनर्जी से आप गुजरे हैं, तो इसको रिलीज़ करिए, इसको रिलीज़ करिए। ओके, क्योंकि अगर आप इसे रिलीज़ नहीं करते हैं ना तो आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक होता है। अगर आप बहुत ज़्यादा चिंता करते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, तो आप खुद को नेचर से डिसकनेक्ट कर लेते हैं। सो इस वक्त ज़्यादा ना सोचें। अगला मैसेज क्या है जो हमारी डिवाइन सोल फैमिली के लिए है, और यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि ना आपको बहुत ज़्यादा मिरर नंबर दिख रहे हैं, 12 12 या 34 34, 17 17, 717, इस तरह के नंबर आपको बहुत दिख रहे हैं, ऐसा मुझे लग रहा है। तो अगर दिख ऐसा आपके साथ हो रहा है तो ये भी यूनिवर्स का एक कंफर्मेशन है।
हम्म, विश फुलफिलमेंट, ओके, यहाँ पे कुछ लोगों के लिए एक स्पेसिफिक मैसेज है। अगर आप इस वीडियो पे आए हैं तो यहाँ पे आपकी कोई विश पूरी हो सकती है, इसकी गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है, आपकी कोई विश पूरी हो सकती है। इसलिए आपको कहा जा रहा है शायद जो आप वरी कर रहे हैं ना वो आपकी विश को रिलेटेड है, आपकी इच्छा के बारे में है, इसको लेके आप चिंतित हो सकते हैं। तो वहाँ पे ये कंफर्मेशन दी जा रही है कि आपकी जो विश है वो ज़रूर पूरी होगी। आप ज़रूरत से ज़्यादा सोच रहे हैं, शायद आपको लग रहा है कि ये चीज़ बहुत डिफ़िकल्ट है, पर ये बहुत डिफ़िकल्ट नहीं है, ये बहुत ईजी है। और यहाँ पे देख लीजिए यूनिवर्स ने भी कह दिया कि आपकी जो विश है ना वो ज़रूर पूरी होगी। तो आप क्यों सोच रहे हैं, यूनिवर्स को अपना काम करने दें। अगर आप 717 बहुत देख रहे हैं, 17 बहुत देख रहे हैं, तो ये आपके सोल पर्पस से जुड़ा हुआ हो सकता है। इससे देखते वक्त आपके मन में कोई इंट्यूशन आता है, कोई विचार आता है, तो उस थॉट्स को आपको ज़रूर उसका विटनेस बनना चाहिए, देखना चाहिए ये किस बारे में है। जर्मिनेट, मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी जो विश है ना, जिसके लिए आपने अपना पोटेंशियल यूज़ किया है, आप आउट ऑफ द बॉक्स जाके आपने काम किया है, वो चीज़ें अब जर्मिनेट हो रही हैं, वो चीज़ें अब ग्रो कर रही हैं। आपकी विश जो है उसके लिए विश क्या होती है, हमारी इच्छा, पहले इच्छा को व्यक्त करना, फिर दो तरह की इच्छा है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। एक है कि हम बस यूं ही चाहते हैं और एक है जो सही भी है, धर्मयुक्त भी है और हम उसे चाहते हैं और उसके लिए हम प्रयासरत हैं। तो जो अच्छी इच्छा है, अच्छी इच्छा मैं कह रही हूँ कि जिसमें किसी और का लॉस नहीं हो रहा है, हम किसी और को नीचा दिखाने के लिए उस विश को नहीं मांग रहे हैं, वो हमारी विश पॉजिटिव है और उसके लिए हम एफर्ट डाल रहे हैं, उसके लिए हम प्रयासरत हैं, उसके लिए हम प्रेयर्स करते हैं, उसके लिए हम मैनिफेस्टेशन करते हैं, उसके लिए हम रिक्वायर्ड एक्शन लेते हैं। तो जो ऐसी आपकी विश है वो जर्मिनेट हो रही है, मतलब उसको आपने प्लांट किया था, उसका बीज लगाया था, अब वो अंकुरित हो रहा है, वो पौधा बन रहा है, पौधा बन रहा है, दैट मीन वो विश पूरी होने वाली है, वो सक्सेसफुली जर्मिनेट हो रहा है। जर्मिनेट का मतलब यही है कि वो ग्रो हो रहा है। ग्रो कब होता है? जब उसको जो पंच तत्व है, जो आ, आ, कह सकते हैं कि अर्थ एलिमेंट्स है, जब उस बीज को पकड़ लेते हैं, जैसे आपने कोई पौधा लगाया तो जब उसे धरती पकड़ लेगी, जब उसमें जो सॉइल है, न्यूट्रिएंट्स हैं, वो उसे पकड़ लेंगे, एयर, सनलाइट, मॉइस्चर, सारी चीज़ें उसके साथ एक अच्छा रिलेशन बिल्ड कर लेंगी, तभी वो ग्रो होता है, तभी वो जो बीज होता है वो फूटता है और उसके अंदर से अंकुरण होता है। तो इसी तरीके से जो आपने एफर्ट डाला, जो अपनी एनर्जी डाली और आपकी विश है जब वो जर्मिनेट हो रही है, दैट मीन वो सक्सेसफुली सक्सेसफुली यूनिवर्स में पहुंच गई है और यूनिवर्स ने उसके लिए उसके लिए आपके लिए पॉजिटिव फेवर में काम करना शुरू कर दिया और वो चीज़ हो रही है, या यूँ कहें कि वो फाइव डी वर्ल्ड में ऑलरेडी बन चुकी है, बस उसे रिसीव करना बाकी है। तो यहाँ पे मुझे वही चीज़ दिख रही है कि वो चीज़ जर्मिनेट हो रही है जिसके लिए आपने अपनी एनर्जी, अपना टाइम दिया था। और यूनिवर्स क्या कहना चाहते हैं देख लीजिए, लॉ ऑफ अट्रैक्शन। यहाँ पे मुझे लग रहा है कि आपने कोई मैनिफेस्टेशन टेक्निक यूज़ की है पास्ट में, ये आपका विजुअलाइजेशन हो सकता है। अगर आप उसके बारे में बार-बार सोचते थे, रात को सोते वक्त आप उसको सोच के अपनी विश के बारे में सोते थे, सुबह उठ के आप अफर्मेशन करते थे, या आपने कोई स्क्रिप्टिंग टेक्निक की है, कोई तो टेक्निक की है जो अब जर्मिनेट हो रही है, जो अब अंकुरित हो रही है और उसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। इसलिए शायद आपको ये भी कहा जा रहा है कि जो चीज़ के बारे में आप सोच रहे थे या जिसको आप लगा रहे थे वो ऑलरेडी जर्मिनेट हो रही है, तो अब टाइम है कि अब आप बहुत ज़्यादा वरी ना करें, that mean let go कर दें। Let go बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी मैनिफेस्टेशन में। Let go का मतलब होता है कि आपने सारी एनर्जी डाल दी, आपको जो एक्शन लेना है वो आप एक्शन लेंगे, बट अब आप उसके बारे में सोचेंगे नहीं, ना पॉजिटिव ना नेगेटिव। अब आप उसे यूनिवर्स को छोड़ देंगे, यूनिवर्स पे कि वो कब आपको देते हैं। तो it's time to let go. अब आप let go कर दें और उसके बारे में बहुत ज़्यादा चिंतित ना हो, बस पॉजिटिव रहें कि ठीक है ये चीज़ हो जाएगी। और ये मुझे ऐसा लग रहा है कि आपने लॉ ऑफ अट्रैक्शन कोई टेक्निक तो की है यहाँ पे पास्ट में, कोई टेक्निक की है, चाहते हुए की है या ना चाहते हुए की है, पर की है। कई बार आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन से अवेयर नहीं है, आपने कोई जानबूझकर टेक्निक नहीं की है, पर अनजाने में आपने टेक्निक कर दी। कैसे? जैसे आप एक विश के बारे में बहुत पॉजिटिव हैं और वो आप पूरा करना चाहते हैं और वो सही भी है आपके लिए, उसमें किसी और का नुकसान नहीं है, और उस विश के बारे में आप डेली सोच रहे हैं और सोचते सोचते बहुत खुश हो रहे हैं, उसके बारे में पॉजिटिव सोचते सोचते स्माइल कर रहे हैं, तो एक तरह से आप विजुअलाइजेशन टेक्निक कर रहे हैं, उसको अपनी एनर्जी दे रहे हैं, उसमें 17 सेकेंड टेक्निक लगा रहे हैं। जितना टाइम मिनिमम होता है 17 सेकेंड, 17 सेकेंड अगर आप किसी एक थॉट को पकड़ के रखते हैं, कोई और थॉट नहीं आता है और उसको अपनी वाइब्रेशन देते हैं, तो वो जो थॉट है ना वो एक्टिव हो जाता है, उसमें जान आ जाती है। 17 का डबल कर दीजिए, 34 सेकंड तक देते हैं तो वो और पावरफुल हो जाता है, और सेकंड तक। पर ये होना ह्यूमन माइंड का ये एक ऐसा मशीन है कि जो वो किसी एक थॉट को एक टाइम पे पकड़ के ही रखता है। जैसे ही आप उस थॉट के बारे में सोचेंगे वो उसकी लिमिटेशन के बारे में थॉट्स भेजेगा, वो और सारे थॉट भेजेगा। तो 17 सेकंड तक भी होल्ड करना एक थॉट को इनिशियली कुछ लोगों के लिए बहुत मुश्किल होता है, जो मेडिटेशन करते हैं उनके लिए बहुत आसान हो जाता है 5 मिनट तक भी एक, एक थॉट को होल्ड करना। सो, आपने हो सकता है कि अनजाने में ही किसी विश को मैनिफेस्ट किया है और वो चीज़ अब जर्मिनेट हो रही है। सेलिब्रेशन, मुझे ऐसा लगता है कि आप सेलिब्रेट करने वाले अपनी विश को, या यूनिवर्स आपको मौका देने वाले हैं सेलिब्रेट करने का। और ये आपके लिए एक मैसेज और है कि अगर आप बहुत टाइम से कुछ सेलिब्रेट नहीं कर रहे थे तो अब आपका टाइम है जहाँ पे आपको सेलिब्रेट करने की ज़रूरत है।
आपको सेलिब्रेट करने की ज़रूरत है। सेलिब्रेट, किस चीज़ को सेलिब्रेट करना है? आपका जन्म हुआ, इसको सेलिब्रेट करिए। आज आपके लिए एक न्यू डे है, इसके लिए सेलिब्रेट करिए। आपको यहाँ पे सेलिब्रेशन की एनर्जी में लाया जा रहा है। सेलिब्रेशन की एनर्जी एक दिन या एक घंटे की नहीं, आपकी लाइफ सेलिब्रेशन की एनर्जी बन जाए। कुछ इस तरीके से यूनिवर्स का प्लान है और ये सेलिब्रेशन में आपको जाने का मौका भी मिल सकता है। आप खुद भी अपने घर में कोई सेलिब्रेशन कर सकते हैं। यहाँ पे लॉर्ड गणेशा का मैसेज है। लॉर्ड गणेशा, मैंने आपको थोड़े टाइम पहले अभी बोला था कि अगर आप एंजेलिक नंबर 717 देख रहे हैं, एंजल नंबर 777 देख रहे हैं या आप मिरर नंबर देख रहे हैं, तो वो लॉर्ड गणेशा केतु से कनेक्टेड है। लॉर्ड गणेशा, अगर मैं 777 की बात कर रही हूँ तो यहाँ पे वो नंबर आपके पास्ट लाइफ से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे कुछ लोग, कुछ लोग अपने पास्ट लाइफ से जुड़े हुए काम से कनेक्ट हो सकते हैं, या पास्ट में आपने किसी काम को छोड़ा था तो उसको पूरा करने के लिए आपको इंट्यूशन मिल सकती है और इसके लिए आपको लॉर्ड गणेशा से कनेक्ट करना चाहिए। और एंजेलिक नंबर अगर आपको 7 की एनर्जी बहुत रिसीव होती है तो ये कंफर्मेशन साइन होगा। लॉर्ड गणेशा आपकी हेल्प करेंगे। हो सकता है लॉर्ड गणेशा, लॉर्ड गणेशा का जो बर्थडे होता है सितंबर में आता है गणेश चतुर्थी, तो वो सेलिब्रेशन भी आपके लिए बेनिफिट दे सकता है, वो भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट मैसेज लेके आ सकता है। ब्यूटीफुल। और क्या मैसेज है जो यूनिवर्स आपको देना चाहते हैं? अ वुमेन, एक वुमेन आपके लिए स्पेशल हो सकती है, एक महिला आपके लिए स्पेशल हो सकती हैं। किसी महिला के बारे में बात हो रही है, ये कोई महिला है जो आपके लिए विशेष हो सकती है, यूनिवर्स की तरफ से भेजी हुई हो सकती है। हो सकता है कोई महिला है, उनका आप वीडियो देख रहे हैं और आपकी लाइफ चेंज हो गई। कोई महिला है और अचानक ही ऑफिस में आपको एक महिला मिलती है और उसके बाद आपकी सोच बदल जाती है, आपको दुनिया का देखने का नज़रिया बदल जाता है, उसके बाद वो चली जाती हैं। कोई महिला है जो अचानक से आती है और आपको एक वर्ड बोलती है और उसके बाद आप सोचने लगते हैं कि हाँ ये, ये रियल है और जो बाकी सारी चीज़ें हैं वो फेक है। कोई वुमेन है जो आपकी हेल्प करने वाली हैं। स्पिरिचुअल ट्रिगर, जैसा मैंने कहा कि एक महिला जिनके शब्द या जिनकी बात से आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव आता है, वो महिला डिवाइन की तरफ से भेजी हुई होंगी। इनकी कोई भी एज हो सकती है, इनकी कोई भी एज हो सकती है। आप अपने स्टडी प्लेस पे हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स भी चैनल को फॉलो करते हैं, तो आप स्कूल स्टूडेंट या कॉलेज स्टूडेंट भी हो सकते हैं और वहाँ पे अचानक आपकी मुलाकात एक ऐसी महिला से होती है जो आपकी सोच और धारणा से अलग है। उनका इंट्यूशन, उनका पहनावा, उनके वर्ड्स आपको एक स्पिरिचुअल ट्रिगर देने वाले हैं। आप वर्क प्लेस पे हैं, वहाँ पे ये चीज़ हो सकती है। आप गार्डन में घूम रहे हैं, वहाँ पे ये चीज़ हो सकती है। अचानक से किसी महिला का आपके जीवन में आना, कुछ करना, कोई वर्ड्स बोलना, और वो आपके लिए एक स्पिरिचुअल ट्रिगर का काम करेगा। और जो स्पिरिचुअल ट्रिगर के लिए लोग भेजे जाते हैं वो परमानेंट आपकी लाइफ में नहीं रहते हैं, वो बस एक शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए आते हैं। हो सकता है अचानक 2 दिन आपकी मुलाकात हुई, कोई ऐसा व्यक्ति जिससे आप एक ही दिन में बहुत ही अच्छे दोस्त बन गए, ऐसा लगा आप कितने टाइम से इन्हें जानते हैं और फिर अचानक से कुछ ऐसा हुआ कि उनका प्रमोशन हो गया, उनका ट्रांसफ़र हो गया, उनका सिटी चेंज हो गया और वो चले गए। पहले भी आप नहीं जानते थे, अभी भी आप उनसे पूरी तरीके से डिस्कनेक्ट हो गए, पर उनका आना आपकी लाइफ में एक स्पिरिचुअल ट्रिगर हो गया। वहाँ से आपका लाइफ पाथ चेंज हो गया, वहाँ से आपको अपना सोल पर्पस मिल गया और वहाँ से आप एक्सप्लोर करने लगे who I am, why I am here, क्योंकि मैं ये बॉडी तो नहीं हूँ, जो फिजिकल बॉडी दिख रही है ये क्या है, ये स्किन है, स्किन के अंदर क्या है, मसल्स है, मसल्स के अंदर क्या है, नर्व्स हैं, उसमें क्या है, उसमें बहुत सारे लिक्विड्स हैं, ब्लड सर्कुलेट हो रहा है, तो इसमें मैं कहाँ हूँ, मैं तो इसमें नहीं हूँ ना, तो मैं कहाँ हूँ, हु I am. तो इस तरह की सोच, इस तरह के थॉट्स का जागृत होना ये एक स्पिरिचुअल ट्रिगर है जो एक महिला के द्वारा आपको दिया जाएगा। बहुत ब्यूटीफुल मैसेज है। फियर ऑफ समवन और समथिंग, कुछ लोगों के लिए ये मैसेज है कि आपके अंदर कोई फियर है, क्योंकि पहला मैसेज आया था कि बहुत ज़्यादा ना सोचें। फियर ऑफ समवन और समथिंग, किसी चीज़ का, किसी व्यक्ति का और किसी घटना का फियर है जिसको आपको रिलीज़ करने की ज़रूरत है। किसी व्यक्ति से जुड़ा हुआ ये फियर हो सकता है या किसी घटना से, you want to release that fear. Social media, ये महिला आपको सोशल मीडिया पे भी मिल सकती हैं। मे बी आप इंस्टाग्राम पे किसी का वीडियो देख रहे हैं और अचानक से कोई ऐसा वीडियो, अचानक से कोई यूट्यूब पे, फेसबुक पे कोई ऐसा कंटेंट आता है जो आपकी आंखों ने पहले नहीं देखा, जो आपके कानों ने पहले नहीं सुना, और उसे सुनते ही आप रुक जाते हैं, ठहर जाते हैं। ऐसा लग रहा है कि हर कोई भाग रहा है और उस भागती हुई भीड़ में जैसे कोई आपको रोक देता है, ठहराओ, ठहराओ में कि रुको, अब ठहरने का समय है, और वो सुनने के बाद आपकी लाइफ पूरी तरीके से चेंज हो जाती है। तो ये मैसेज भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई और मैसेज जो यूनिवर्स देना चाहते हैं, कोई और मैसेज जो यूनिवर्स देना चाहते हैं इस वक्त आपको, जो इस वक्त आपके एंजल्स या स्पिरिट गाइड देना चाहते हैं। राइटर, ओके, सो ये फाइनल मैसेज आपके लिए है। या तो आप किसी राइटर से मिल सकते हैं या आपके अंदर राइटर छुपा हुआ है। एक ऐसा राइटर आपके अंदर छुपा हुआ है, बिल्कुल आपके अंदर छुपा हुआ है। आपको उस राइटर को अवेकन करने की ज़रूरत है, जिसको आपने दबा रखा है, उसको बाहर निकालने की ज़रूरत है। लिखिए, या तो आप किसी राइटर को जानते हैं, आपके फैमिली में, आपके फ्रेंड में कोई क्लोज राइटर है जो लिखता है, बहुत उम्दा लिखता है, और या तो ये आप खुद हैं, या आप किसी राइटर से स्पिरिचुअल ट्रिगर ले सकते हैं। सोशल मीडिया पे ये राइटर आपको मिल सकता है, जिनके थॉट्स, जिनके अफर्मेशन या जिनके ब्लॉग पढ़ने के बाद आपकी लाइफ में चेंज आया है। ये वुमेन राइटर हो सकती हैं जिनकी बुक अभी आपको पढ़ना बाकी है या जिनकी बुक आप पढ़ने के बाद आपकी लाइफ चेंज हो सकती है, या ये राइटर आप फ्यूचर राइटर आप खुद हैं। तो ये यूनिवर्स के आपके लिए कुछ स्पेशल मैसेज थे जो इस वक्त आपका सुनना बहुत ज़रूरी है। अगर ये आपके साथ रेजोनेट करते हैं कमेंट में लिख के बताइए। ये जो डायरेक्ट मैसेज होते हैं ये आपको अप्लाई करने के लिए कहे जाते हैं कि इस वक्त आपका ये करना ज़रूरी है आपकी सिचुएशन के बारे में और आपको अप्लाई करने के लिए। तो इन्हें अपने जीवन में ज़रूर अप्लाई करें, इससे आपको बहुत पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।